इस वीडियो के अंदर जिस गवर्नमेंट जॉब की आपको डिटेल पूर्वक जानकारी देंगे, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से प्लस टू बेस में होने वाले एग्जामिनेशन की रिक्रूटमेंट रहती है। ये नोटिफिकेशन 6 दिसंबर 2022 को आई है और इस नोटिफिकेशन के अनुसार प्लस टू बेस पे अगर आप क्वालिफाइड हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले इस डिटेल बता दें आपकी कौन कौन सी वैकेंसी रहती है, क्वालिफिकेशन प्लस टू रहती है और कब से कब तक इसकी लास्ट डेट रहती है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की फुल नोटिफिकेशन के लिए यहाँ पे लिंक दिया गया है, इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अप्लाई करने की जो डेट रहती है छः बारह से लेकर चार एक दो हज़ार तेईस तक। लास्ट डेट आपके रिसिप्ट की डाउनलोड करने की चार एक दो हज़ार तेईस रहेगी और ऑफलाइन अगर आप चालान जनरेट करके पेमेंट करते हैं तो आपकी चार एक दो हज़ार तेईस तक ऑफलाइन आप पेमेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट के लिए पाँच एक दो हज़ार तेईस तक इसकी लास्ट डेट रहेगी। बात करते हैं इसकी वैकेंसियों के बारे में। यहाँ पे पैंतालीस सौ वैकेंसियाँ दी गई है जो कि बाद में इनको बढ़ाया भी जा सकता है। इन वैकेंसियों को अप्लाई करने के लिए आपकी एज एक एक दो हज़ार बाईस से अठारह और सत्ताईस वर्ष के बीच में होनी चाहिए, जिसमें आपकी दो एक उन्नीस सौ पचानवे से लेकर एक एक दो हज़ार चार के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। बात करते हैं इसमें जो वैकेंसी हैं, जिसमें लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी रहेगी, दूसरी डाटा ऑपरेटर की वैकेंसी और तीसरी data entry operator grade A. आगे का प्रोसेस रहता है फॉर्म को अप्लाई करने का। अगर आपकी पहले से एसएससी की साइट में रजिस्ट्रेशन हो गई है, इसके बाद प्रोसेस रहेगा कि किस तरह आप ऑनलाइन इसमें अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड मांगे गए हैं। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर ली है, अगर आपने जीडी की वैकेंसियों को फिलअप किया है तो उसका आईडी और पासवर्ड ही इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं, फर्स्ट टाइम इसको अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको सबसे पहले आपने यूज़र आईडी जो यहाँ से क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करके आपको बनानी पड़ेगी। तो उसका भी पूरा प्रोसेस आपको बताएंगे कैसे आप अपनी नई फ्रेश एसएससी की जो वेबसाइट पे अपनी आईडी क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपकी बेसिक डिटेल पूछी गई है, तो इसको आपने फिलअप करना है। तो यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर पूछा गया है। अगर आपके पास आधार नंबर है तो आपने यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करना है। फिर से उस आधार कार्ड को वेरीफाई करेंगे।
अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आपने नो पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे आ जाना है टाइप ऑफ आईडी पे। आधार के अलावा और टाइप आईडी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद रहता है यहाँ पे आप अपना नाम एंटर करेंगे जो मैट्रिक सर्टिफिकेट में रहेगा। उसके बाद फिर से अपना नाम वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे रहता है अगर आपका मैट्रिक सर्टिफिकेट में नाम चेंज है तो आपने यहाँ पे यस पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना जो चेंज हुआ है नाम वो उसको एंटर करना है। अगला स्टेप रहता है फादर नेम, तो यहाँ पे अपने फादर का नाम लिखेंगे, वेरीफाई करेंगे। उसके बाद मदर का नाम यहाँ लिखेंगे, मदर का नाम यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पे रिपीट करके दोबारा से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और नीचे आ जाता है मैट्रिक क्लास की डिटेल। तो यहाँ पे आप बोर्ड सेलेक्ट करेंगे, किस बोर्ड से आपने मैट्रिक पास की है, दोबारा से वेरीफाई करेंगे बोर्ड को। इसके बाद यहाँ पे रोल नंबर एंटर करेंगे मैट्रिक का और मैट्रिक का रोल नंबर को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद पासिंग ऑफ ईयर, मैट्रिक कब आपने पास की है और यहाँ पे वेरीफाई करेंगे अपने मैट्रिक का। जेंडर यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, मेल है फीमेल है, वेरीफाई करेंगे दोबारा से। और यहाँ पे लास्ट क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहती है, तो यहाँ पे आप प्लस टू से आप आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए क्योंकि प्लस टू बेस पे ये रिक्रूटमेंट रहती है। इसके बाद यहाँ पे अपना mobile नंबर एंटर करेंगे, वेरीफाई करेंगे mobile नंबर को, ईमेल आईडी वेरीफाई। इसके बाद यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट करेंगे और सेव पे क्लिक करके नेक्स्ट प्रोसेस पे जाएंगे। तो यहाँ पे आपका टेम्परेरी कोड आ जाता है, इसको आप नोट कर लें। उसके बाद ओके पे क्लिक करें, चौदह दिन तक वैलिड रहेगा। यहाँ पे उसी कोड को आप एंटर करें और उसके बाद जो आपके mobile पे ओटीपी आया उसको यहाँ पे एंटर करें। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड पे क्लिक करें और लॉगिन पे क्लिक करें। तो यहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड क्रिएट करना होगा और उसी पासवर्ड को कंफर्म करके आपने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना होगा। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपने दोबारा से यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना लॉगिन आईडी और जो नया पासवर्ड क्रिएट किया उसको एंटर करके कैप्चा कोड डाल के लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी जो बेसिक डिटेल है वो आपकी स्क्रीन पे आ जाएगी। इसमें आप कुछ भी चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे एडिट ऑप्शन दिया गया, तो यहाँ से आप एडिट करके इसमें चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी एडिशनल और कॉन्टैक्ट डिटेल पूछा गया है, जिसमें सबसे पहले आप अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, वेरीफाई करेंगे, नेशनलिटी इंडियन करेंगे और यहाँ पे आपका आइडेंटिटी मार्क जो शरीर पे कोई भी निशान है उसको एंटर करेंगे। पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे, अगर आप टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है तो आपने यस पे क्लिक करना है और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कौन सी टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है। नीचे आ जाता है यहाँ पे आपका एड्रेस पूछा गया है, तो यहाँ पे अपना एड्रेस फिलअप करेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड एंटर करेंगे। प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आपका सेम ही रहता तो सेम एज पे क्लिक करेंगे। अगर आपका डिफरेंट रहता तो यहाँ पे नो पे क्लिक करके यहाँ पे मैनुअली फिलअप करेंगे।
इसके बाद सेव पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए आपको I agree पे क्लिक करना होगा और फाइनल सबमिट पे क्लिक करना होगा। फाइनल सबमिट करने के लिए यहाँ पे एंटर ओटीपी पूछा गया है। आपके mobile और ईमेल पे दोनों पे ओटीपी आएगा, कोई भी आप एंटर कर सकते हैं। उसके बाद कैप्चा कोड डाल के आपने सबमिट पे क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ अप्लाई का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो इसके अंदर आपकी इंफॉर्मेशन फिलअप रहेगी, जिसमें आपका नाम, father name, mother name, date of birth, gender, तो ये सारे के सारे ऑटोमेटिक फिलअप आएंगे। इसको आप चेंज करना चाहें तो इसके लिए और प्रोसेस है। तो यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर पूछे गए हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीन रेफरेंस देनी पड़ेगी आपको एग्जामिनेशन सेंटर की। उसके बाद आता है मीडियम टाइपिंग टेस्ट, आपका फर्स्ट लैंग्वेज क्या होगी, तो यहाँ से फर्स्ट लैंग्वेज चूज़ करेंगे, उसके बाद फिर सेकंड लैंग्वेज चूज़ करेंगे। इसके बाद रहता है आपका मीडियम ऑफ टाइप टेस्ट, तो आप किस मीडियम में अपना टेस्ट जो टाइपिंग का है वो देना चाहते हैं। तो यहाँ पे दो लैंग्वेज दी है, हिंदी और इंग्लिश। जो भी लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ करें तो उसको रिपीट यहाँ पे करें। आगे पूछा गया कि आपका plus two standard science stream में है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे। एक्स सर्विसमैन से बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो आप नो करेंगे। अगर यस करते हैं तो यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग डेट, डिस्चार्ज कब हुए हैं और कब तक सर्विस रही है, पूरी की पूरी डिटेल फिलअप करनी होगी। तो यहाँ आ जाता है कि आप एज में छूट चाहते हैं तो यस करेंगे। एससी और एसटी के लिए यस पे क्लिक करके ही एज में छूट मिलेगी। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे कोई भी एज की छूट नहीं होगी। इसके बाद यहाँ पूछा गया आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पे आप अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी क्वालिफिकेशन को यहाँ पे रिपीट करें तो यहाँ से आप स्टेटस में अपनी एजुकेशन क्वालिफाइड है कि अपीयर है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप किस ईयर में आपने प्लस टू पास की है, जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपने चूज़ की है। मैक्सिमम इसके लिए प्लस टू क्वालिफिकेशन मांगी है तो आप प्लस टू ही हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ से सिलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ से अपनी किस स्टेट से आपने प्लस टू पास की है वो, उसके बाद यहाँ पे आपका बोर्ड आ जाएगा और यहाँ पे उस स्टेट के में जो जो बोर्ड है वो उनका पूरे के पूरे सीरियल यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे रोल नंबर एंटर करेंगे, परसेंटेज क्या रहती है। इसके बाद रहता है अगर आप अपने पर्सनल डिटेल को शेयर करना चाहते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हैं तो नो पे क्लिक करेंगे। और आपका जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर है सिक्स सितंबर का लेटेस्ट होना चाहिए और आपको यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पे आपने यस पे क्लिक करना है अगर आपने सिक्स सितंबर से आपका फोटोग्राफ अपलोड किया हुआ है।
पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे I agree पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो कोड दिया गया है इसको एंटर करके प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करने के बाद यहाँ पे आपको एडिट और मॉडिफाई का ऑप्शन भी आता है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। अगर पूरी इन्फॉर्मेशन करेक्ट है तो यहाँ पे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपने ऑनलाइन या ऑफलाइन किससे आपने पेमेंट करनी है तो यहाँ से ऑप्शन आपके पास अवेलेबल रहेंगे। ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए यहाँ पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। प्रोसेस होने के बाद यहाँ पे आपको पेमेंट के लिए ऑप्शन आ जाते हैं, चाहे आप net banking, debit card, UPI से जो आपके पास अवेलेबल है उसके थ्रू आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आप प्रिंट का ऑप्शन आता है तो यहाँ से अपना प्रिंट निकाल सकते हैं।